तो तैयार हो जाइए महाबचत सेल के लिए। इससे बढ़िया मौका नहीं मिलेगा जहां आप मजे ले सकते हैं बचत के। मे you save more, यही है हमारा वादा। इस 28 से 31 मई सभी सुपर कोचिंग पर आपको मिलेगा up to 90% off and 50% की एक्स्ट्रा वैलिडिटी। ये वो मौका है जहां आप अपने सपनों को साकार कर सकते हैं, आप अपनी ख्वाहिशों को पूरा कर सकते हैं। तो अगर आप तैयारी कर रहे हैं SSC, banking, teaching, UGC NET, CSIR NET, EPFO, state PSC, UPSC, defence जैसे एग्जाम की, तो आइए इस महाबचत सेल में साथ मिलकर धूम मचाएं और अपनी सेविंग्स को यादगार बनाएं।
हेलो दोस्तों, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। आपका दोस्त गौरव testbook supercoaching पे स्वागत करता है। तो दोस्तों हो जाइए तैयार, क्योंकि हम यहाँ पर करने जा रहे हैं gk और gs पे वार, जहां पर हम लोग करेंगे वो सारे इंपॉर्टेंट सवाल जो आपके SSC CGL point of view से बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है। स्टार्ट करने से पहले सभी लोगों को भाई भर भर के यहाँ पे गुड आफ्टरनून। तो एक बार जल्दी जल्दी से सभी लोग क्या करेंगे, शेयर कर देंगे सो that कि सभी लोग यहाँ पे जुड़ सकें और हम इसको स्टार्ट कर सकें। तो हम लोग बढ़ेंगे मोटिवेशनल कोट के साथ, और आज का मोटिवेशनल कोट है दोस्तों, जितना बड़ा सपना होगा उतनी ही दोस्तों बड़ी तकलीफें होंगी, जितना बड़ा सपना होगा उतनी ही बड़ी तकलीफें होंगी, और जितनी बड़ी तकलीफें होंगी उतनी ही बड़ी कामयाबी होगी। सीधी सी बात है दोस्तों, अगर आपने दोस्तों मंजिल चुनी है सीजीएल या फिर कोई और एग्जाम, तो आपके लिए दोस्तों वहां पर उतनी ही बड़ी तकलीफें आएंगी, हर्डल्स आएंगे, अप्स एंड डाउन्स आएंगे, बट जितनी बड़ी तकलीफें होंगी और आप उनसे लड़ोगे तो यकीन मानिए उतनी ही बड़ी कामयाबी होगी। ठीक है, क्योंकि दोस्तों आपके बड़े सपने हैं, बड़े हर्डल्स हैं, और उनसे अगर आप लड़के जीत जाते हो तो आपके सामने बड़ी कामयाबी होगी। और इसलिए हम लोग यहाँ पर मिलते हैं मंडे टू फ्राइडे दोपहर को 2 से 3 बजे, जहां पर हम लोग करते हैं वो सारे gk gs के सवाल जो आपके SSC CGL point of view से बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है। तो चलिए इस सेशन की करते हैं शुरुआत। बढ़ेंगे वो यहाँ पे दोस्तों अगले स्लाइड के साथ। सभी लोग क्या करेंगे, फटाफट से यस टाइप करेंगे, जिससे मुझे ये पता चल जाए कि मेरी स्क्रीन और वॉइस एकदम क्लियर है आप लोगों के लिए। और भाई साहब यहाँ पे पूछ रहे हैं आर यू गाइस रेडी? अगर रेडी है तो फटाफट से एक बार यस टाइप करेंगे और हम लोग बढ़ेंगे पहले क्वेश्चन के साथ जल्दी जल्दी से। यहाँ पे यस यस यस, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, Which of these passes connects India and Tibet? इनमें से कौन सा दर्रा जो है भारत और तिब्बत को जोड़ता है? बनिहाल पास, छांगला पास, अघिल पास या फिर लनक पास? कौन सा है जल्दी से बताइए। यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा सभी लोग बताएंगे फटाफट से। यहाँ पे ए ऑप्शन के साथ जा रहे हैं, बाकी लोग क्या कहते हैं यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा?
तो दोस्तों मैं आपको बता दूं जितने लोग ए ऑप्शन कह रहे हैं उनका गलत आंसर होगा, जितने लोग बी ऑप्शन कह रहे हैं बी ऑप्शन उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, ये आपको ध्यान रखना है। जितने लोग बी ऑप्शन कह रहे हैं उनका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। चलिए अब देखिए दोस्तों यहां पे बी ऑप्शन करेक्ट है। बनिहाल पास क्या करता है, जम्मू और दोस्तों किसको जोड़ता है, जम्मू और कश्मीर को जोड़ता है, ठीक है, जम्मू और कश्मीर को जोड़ता है, ठीक है, ये याद रखिएगा। अच्छा, अघिल जो पास है ये किसको जोड़ता है, कश्मीर को किससे, कश्मीर को जीजियांग से जोड़ता है। किसको जोड़ता है, कश्मीर को जीजियांग से जोड़ता है, जीजियांग, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। और लनक पास जो है ये इंडिया और चाइना को जोड़ता है। किसको जोड़ता है, इंडिया और चाइना को जोड़ता है, ये भी याद रखेगा। अब देखिए इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट दर्रे पूछ लिए जाते हैं, जैसे कि जोजिला पास किस राज्य में है, ये क्वेश्चन कई बार पूछ लिया जाता है, तो जम्मू और कश्मीर में है, ठीक है। दोस्तों अगर आपसे पूछ लिया जाएगा माना पास, कौन सा, माना पास, नीति पास, ठीक है, नीति पास, लिपुलेख पास, कौन सा, लिपुलेख पास, ये कहां पर है, तो ये आपको मिलेंगे उत्तराखंड में, ठीक है। आपसे पूछा जाएगा बारालच्छा पास, कौन सा, बारालच्छा पास, ठीक है, रोहतंग पास, कौन सा, रोहतंग पास, ठीक है, या फिर शिपकिला पास, ये कहां पर देखने को मिलेगा, शिपकिला पास ये मिलेगा आपको हिमाचल प्रदेश में, ठीक है। एक मिलेगा दोस्तों नाथुला पास, कौन सा, नाथुला पास और जेलेपला पास, ठीक है, ये बहुत फेमस है, ये कहां पर है, सिक्किम में। तो इस प्रकार के आपसे ये दर्रे पूछ लिए जाते हैं, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन बढ़े। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। यहां पे क्वेश्चन पूछा जा रहा है एक हजार सैंतीस is the sex ratio of which state union territory as per census 2011। 2011 की जनगणना के अनुसार एक हजार सैंतीस किस राज्य या फिर केंद्र शासित प्रदेश का लिंगानुपात है? पुडुचेरी, केरला, मिजोरम और दिल्ली। फटाफट से बताइए। यहां पे केरला कह रहे हैं, कुछ लोग कह रहे हैं सर होना चाहिए पुडुचेरी, ओके। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा जितने लोग यहाँ पे पुडुचेरी पुडुचेरी कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट आंसर है आपका पुडुचेरी, ठीक है। अब देखिए कई लोग केरला कह रहे हैं, मैं आपको बताना सबसे पहले बात करें सेंसस 2011 की, किसकी, सेंसस 2011 की। तो सेंसस 2011 जो है ये आजादी से पहले अगर हम काउंट करें तो ये 15वें नंबर का है दोस्तों, क्या है, जनगणना है। आजादी के बाद अगर हम काउंट करते हैं तो ये 7वें नंबर की जनगणना है। पहला जनगणना जो है 1872 में आया था, मायो के समय में आया था, ठीक है। लेकिन अगर आपसे पूछेंगे समकालीन जनगणना जिसको हम लोग कहते हैं सिंक्रोनस, ठीक है, सिंक्रोनस कहते हैं, वो कब आया था, तो वो आया था 1881 में। किसके समय में, रिपन के समय में आया था, ठीक है। हम अगर 2011 की बात कर रहे हैं तो इसकी थीम क्या है, उसकी थीम याद रखिएगा our census our future, हमारी जनगणना हमारा भविष्य, ठीक है, our census our future इसकी थीम है, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे बात हो रही है लिंग अनुपात की, ठीक है, किसकी बात हो रही है, सेक्स रेशियो की बात हो रही है। तो सेक्स रेशियो क्या होता है, फीमेल का रेशियो ओवर मेल रेशियो, हजार सॉरी पुरुषों पे कितनी महिलाएं हैं, उनके काउंटिंग को हम लोग कहते हैं सेक्स रेशियो। तो आपसे पूछा जाएगा पूरे भारतवर्ष का जो है सेक्स रेशियो कितना है, तो दोस्तों इंडिया की अगर हम बात करें तो इंडिया में आपको 943 फीमेल्स मिलेंगी ओवर कितने मेल्स पे, 1000 मेल पे। तो याद रखें ये किसकी बात की हम लोगों ने बात की है ये भारतवर्ष की, राइट। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि केरला, जो लोग कह रहे थे केरला, तो केरला का सबसे हाईएस्ट है और केरला का कितना है 1084, ठीक है, ओवर 1000 मेल, ठीक है, याद रखिएगा। फीमेल कितनी है 1084 और जो मेल है मतलब हजार जो है पुरुषों पे एक हजार चौरासी जो है यहाँ पे महिलाएं हैं केरला में। अगर आपसे पूछा जाएगा सबसे कम कहाँ का है तो हरियाणा का है। कहाँ का है दोस्तों? हरियाणा का सबसे कम है। ये तो मैंने हाईएस्ट बताया आपको, ठीक है, हाईएस्ट, ठीक है, याद रखिएगा। अगर आपसे यहीं पे लोवेस्ट पूछ लेते, लोवेस्ट किसका है तो हरियाणा का है। किसका है? हरियाणा का। हरियाणा का कितना है? आठ, आठ सौ उन्नीस। कितना है? आठ सौ उन्नीस है ये, सॉरी eight seventy nine, not आठ सौ उन्नीस, एट सौ, एट सेवेंटी नाइन है, ये आपको याद रखना है। ये तो हमने बात की किसकी, राज्य की बात की, स्टेट की बात की। अगर यूटी पूछ लेगा, यूनियन टेरिटरी, हाईएस्ट अगर पूछेगा तो पुडुचेरी है। क्या है हाईएस्ट कहाँ की है? पुडुचेरी की है, एक हजार सैंतीस अभी आप लोगों ने बताया जो कि क्वेश्चन में पूछा गया था। अगर लोवेस्ट पूछता तो लोवेस्ट में आप क्या आंसर करते? लोवेस्ट में आप आंसर करते लोवेस्ट में दमन और दीव। कहाँ का आंसर करते? दमन एंड दीव करते। और दमन और दीव की कितनी है? 618 है, ये आपको ध्यान रखना है। कितनी है? 618 है। और ये आपके एग्जाम में अभी ssc एमटीएस में ये पूछा गया था, पुडुचेरी वाला आपके एग्जाम में पूछा गया है, ठीक है। तो सेंसस अच्छे से करिएगा क्योंकि सेंसस से क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा। यहां पूछा जा रहा है हु इंट्रोड्यूस्ड दो अस्पाह सी अस्पाह सिस्टम, दो अस्फा सी अस्फा प्रणाली की शुरुआत किसने की थी? औरंगजेब ने, जहांगीर ने, अकबर ने या फिर शाहजहां ने? किसने इसकी शुरुआत की थी? जल्दी से बताइए फटाफट से। यहां पे कह रहे सर जहांगीर ने की थी, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं यहां पे किसने किया था? जितने लोग जहांगीर जहांगीर कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, बहुत बढ़िया। यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएंगे? यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएंगे जहांगीर, ठीक है, बहुत बढ़िया। अच्छा, अब ये होता क्या है दोस्तों, ये आखिर है क्या, दू अस्पा सी अस्पा सिस्टम जो है वो क्या है? तो दोस्तों यहाँ पे ये सिलेक्टेड नोबल्स हुआ करते थे। क्या होते थे? सिलेक्टेड नोबल्स होते थे, जो कि क्या करते थे, जो लोवेस्ट ट्रुप्स होते थे उनको देखा करते थे, ठीक है, जो लोवेस्ट ट्रुप्स होते थे उनको देखा करते थे, उनको कहा जाता था दह अस्पा सी अस्पा, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है, ये याद रखेंगे। चलिए इसके बाद अगर हम बात करें जहांगीर, जहांगीर के पिता कौन थे? जहांगीर के फादर थे अकबर थे। क्या? अकबर। और उनकी माता का नाम क्या था? मदर का नाम मरियम। क्या नाम था? मरियम नाम था, ये याद रखिएगा। और अगर हम बात करें जहांगीर को शेख सलीम के नाम से यहाँ पे पुकारे जाते थे, तो इनको सलीम कहा जाता है, ये भी आपको ध्यान रखना है। जहांगीर के दरबार में आपको याद होगा, जहांगीर के दरबार में कौन आया था 1608 में? जल्दी से मुझे कमेंट करके बता दीजिए, मैंने ईयर आपको बता दिया 1608 में, 1615 में भी आया था, लेकिन 1608 का आपको बताना है। जहांगीर की वाइफ का नाम क्या था?
नूर जहां। क्या था? जिसका जहां भाई बसे, ठीक है, जल्दी से बताइए। थॉमस, थॉमस, देखिए देखिए थॉमस भी आया था, थॉमस रो भी आया था और हॉकिन भी आया था। हॉकिन आया था 1608 में, ठीक है, 1608 में हॉकिन आया था और 1615 में कौन आया था? थॉमस रो आया था। ये आपको ध्यान रखना है, कंफ्यूजन नहीं रखना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़िए। वेरी गुड सृष्टि, राहुल, अर्थ, निहारिका, सम्राट, बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। Which one of the following article of the Constitution of India empowers the governor of the state to grant pardon, etc. and to suspend pardon or commute sentences in certain circumstances? निम्नलिखित में से भारत के संविधान कौन सा अनुच्छेद राज्य के राज्यपाल को जो है क्षमादान आदि और कुछ विशिष्ट स्थितियों में सजाएं निलंबित करने और माफ करने या फिर लघुकरण यहाँ पे करने की शक्ति प्रदान करता है? 161, 102, 123 और 112। जल्दी से बताइए। 161, 161 बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। जितने लोग आर्टिकल 161 कह रहे हैं, ऑप्शन नंबर ये क्या हो गया, हाँ जी ऑप्शन नंबर वन कह रहे हैं, उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। अब देखिए दोस्तों गवर्नर की बात हो रही है, ठीक है, गवर्नर पूछे जाएंगे कहां पे डिफाइन किए गए, तो आर्टिकल एक सौ तिरपन में, कहां पे एक सौ तिरपन में डिफाइन किए गए। उनको पार्डनिंग पावर किसमें मिली है, एक सौ इकसठ में, ठीक है। अगर आपसे यहीं पे राष्ट्रपति पूछे जाते कि राष्ट्रपति को पार्डनिंग पावर किसमें है, तो हमने कैसे पढ़ा था दोस्तों, क्षमादान मतलब माफी, किसी को फांसी हो रही तो वो माफी के लिए कहां जाएगा, राष्ट्रपति के पास, और कहेगा राष्ट्रपति से मेरा साथ दो, मेरा साथ दो, मेरा साथ दो, ठीक है, सात और दो बहत्तर, आर्टिकल बहत्तर में। उसी तरीके से प्रेसिडेंट के पास देखिए ऑर्डिनेंस भी जारी करने का पावर है। ऑर्डिनेंस कौन से पावर है दोस्तों, आर्टिकल एक सौ तेईस में, जो कि ऑप्शन नंबर थ्री दिया गया है, राइट, ऑप्शन नंबर थ्री दिया गया है। उसी तरीके से गवर्नर भी जो है ऑर्डिनेंस जारी कर सकते हैं, कौन से अनुच्छेद के तहत, तो आपको याद रखना है दो सौ तेरह के तहत, ठीक है। तो ये भी आपके एग्जाम में पूछ लिया जाता है, तो कंफ्यूज नहीं होंगे, ठीक है। अच्छा, अभी हाल ही में बहुत सारे गवर्नर बदले गए थे राज्य के, एक बार वो गवर्नर देख लेते, फटाफट से देखते हैं। झारखंड की अगर हम बात करें तो सीपी राधाकृष्णन, याद रख लीजिए, ठीक है, सीपी राधाकृष्णन बने थे, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं बिहार, बिहार के कौन बने थे, तो राजेंद्र आर्लेकर। कौन बने थे, राजेंद्र आर्लेकर बने थे, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। फिर आपसे पूछा जाएगा मेघालय के कौन बने थे, तो मेघालय के बने थे फागू चौहान। कौन बने थे, फागू चौहान मेघालय के बने थे, ये आपको ध्यान रखना है। असम के कौन बने थे, असम के बने थे जीसी कटारिया, गुलाब चंद कटारिया बने थे, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अरुणाचल प्रदेश के, अरुणाचल प्रदेश के कौन बने थे, केटी परनायक बने थे। कौन बने थे, केटी परनायक बने थे, ठीक है। फिर जम्मू, सॉरी यहाँ पे लद्दाख के कौन बने थे, लद्दाख के, लद्दाख के लेफ्टिनेंट गवर्नर तो बीडी मिश्रा जी। कौन बने थे, बीडी मिश्रा जी बने थे, ठीक है। महाराष्ट्र के कौन बने थे, तो रमेश बैस बने थे। कौन बने थे, महाराष्ट्र के रमेश बैस बने थे, ठीक है। अगर आपसे पूछा जाएगा आंध्र प्रदेश के कौन बने थे, एस अब्दुल नाजीर बने थे। कौन बने थे, एस अब्दुल नाजीर बने थे, ठीक है। तो ये कुछ दोस्तों गवर्नर जो है नियुक्त हुए थे हाल ही में, तो इनका नाम ध्यान रखिएगा।
आगे बढ़ेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आप सभी को यहाँ पे बताना चाहूंगा, जितने भी दोस्त यहाँ पे तैयारी कर रहे हैं आपको अच्छे से तैयारी करना है, मॉक जरूर लगाना है, चाहे कोई सा भी एग्जाम हो, क्योंकि कंटिन्यूअसली एग्जाम हो रहे हैं, आपको पीछे नहीं हटना है, ठीक है। और इसीलिए testbook भी लेकर आया आपके लिए महाबचत सेल, जहां पे आपको दोस्तों 90% तक का डिस्काउंट मिल रहा है, साथ में आपको 50% एक्स्ट्रा वैलिडिटी भी मिल रही है। मतलब 12 महीने पे 6 महीना एक्स्ट्रा, 24 महीने पे 12 महीना एक्स्ट्रा, 6 महीने पे 3 महीना एक्स्ट्रा। और अगर आप ऑल ssc एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप कोर्स में अवेल, यहाँ पे अवेल कर सकते हैं, जो 2999 का है, आप चार सौ चौवन रुपए में by using coupon code Gaurav M, G A U R A V M. जैसे आप इसका इस्तेमाल करेंगे आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा और आप अपनी तैयारी भी कर पाएंगे, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। यहां पूछ रहा है what was the capital of Rashtrakuta kingdom, ठीक है, राष्ट्रकूट साम्राज्य की राजधानी क्या थी? ऐहोल थी, मलखेड़ थी, कन्नौज थी या फिर दिल्ली थी? फटाफट से बताइए किसकी थी। कन्नौज कह रहे हैं कुछ लोग, मलखेद कह रहे हैं, ओके, बाकी लोग क्या कहते हैं यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा? तो मैं बताना चाहूंगा जितने लोग मलखेद मलखेद कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है। चलें आगे की तरफ, बहुत बढ़िया, यहां पे क्या हो जाएगा? मलखेड़। अच्छा, अगर हमसे ये पूछा जाए कि बताइए राष्ट्रकूटा डायनेस्टी का फाउंडर कौन था, ठीक है, तो फाउंडर याद रखिएगा, फाउंडर जो था वो कौन था दोस्तों? दंती दुर्गा जी, ठीक है, दंती दुर्गा। और अगर आपसे पूछ लिया जाए कि ग्रेटेस्ट किंग कौन था राष्ट्रकूटा डायनेस्टी का, तो ग्रेटेस्ट किंग याद रखिएगा गोविंदा तृतीय। कौन थे? गोविंदा तृतीय जो थे वो फेमस राजा थे राष्ट्रकूटा डायनेस्टी के, ये भी आपको ध्यान रखना है। सभी लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए दिल्ली को सबसे पहले कैपिटल बनाने वाली कौन सी डायनेस्टी थी, जल्दी से बताइए। डायनेस्टी मैंने आपसे पूछा है, ठीक है, देखते हैं कितने लोग यहाँ पे करेक्ट आंसर करते हैं, फटाफट से बताइए दिल्ली को सबसे पहले। वेरी गुड, तोमर डायनेस्टी, बहुत ही बढ़िया, निहारिका, तान्या बहुत ही बढ़िया, सम्राट, और फिर उसके बाद सुमित, ठीक है। तो यहां पे याद रखिएगा तोमर डायनेस्टी, ठीक है, कौन सी डायनेस्टी? तोमर डायनेस्टी थी, याद रखेंगे, ठीक है। अगले क्वेश्चन बढ़ेंगे, लेकिन उससे पहले फटाफट से शेयर और लाइक करते हुए चलेंगे। अगला क्वेश्चन आपके लिए, alkane, alkene and alkyne is the combination of which of the following element. Alkane, alkene और एल्काइन जो है निम्नलिखित में से किस तत्व का संयोजन है? Oxygen and nitrogen, hydrogen and nitrogen, nitrogen and carbon, carbon and hydrogen. जल्दी से बताइए फटाफट से। यहां पे कह रहे सर बी ऑप्शन होना चाहिए, लेकिन कुछ लोग मिथिलेश बहुत ही बढ़िया, फिर उसके बाद जितने लोग डी ऑप्शन कह रहे हैं, डी ऑप्शन, उनका करेक्ट होगा कार्बन एंड हाइड्रोजन। क्यों? क्योंकि आपसे बोल रहा है एल्केन। देखिए एल्केन क्या होता है, एल्केन को सिंगल बॉन्डेड भी कहते हैं, एल्केन सिंगल बॉन्डेड होता है, इसको पैराफिन भी कहते हैं। क्या कहते हैं? पैराफिन, ठीक है। इसका फॉर्मूला क्या होता है?
C N H two N plus two होता है। फिर होता है एल्कीन। एल्कीन होता है डबल बॉन्ड, क्या होता है? ये डबल बॉन्ड होता है, ठीक है। इसका फॉर्मूला होता है C N H two N, ठीक है, फॉर्मूला याद रखिएगा। फिर होता है एल्काइन। एल्काइन जो होता है ये होता है ट्रिपल बॉन्ड, क्या होता है? ट्रिपल बॉन्ड होता है। और इसको हम लोग फॉर्मूले के रूप में कैसे लिखते हैं? C N H two N minus two. अब यहाँ पे देखिए एन क्या है, अगर आपसे पूछा है एन क्या है तो नंबर ऑफ कार्बन, ठीक है, जितने कार्बन होंगे वो एन को दर्शा रहा है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। अब देखिए दोस्तों सवाल क्या पूछा गया, सारे के सारे जो हैं ये बॉन्ड किस में मिलते हैं? तो दोस्तों कार्बन और हाइड्रोजन की अगर मैं बात करूं, आपको इसमें सिंगल, डबल और ट्रिपल तीनों ही बॉन्ड मिलते हैं, तो ऑप्शन नंबर फोर करेक्ट हो जाएगा, ये आपको बताना था, ठीक है। चले आगे, चलिए अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा। यहां पे पूछा जा रहा है पासी कोंकी, ध्यान से सुनिएगा, Pasi Konki is a folk dance to describe the social work perform by the Pasi belongs to which of the following state, ठीक है। पासी कोंकी पासी द्वारा किए गए मानस यहाँ पे सामाजिक कार्यों का वर्णन करने के लिए किया, किया जाने वाला एक लोक नृत्य है। निम्नलिखित में से किस राज्य में यह संबंधित है? अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम, केरला और सिक्किम। जल्दी से बताइए। क्या बात है, यहाँ पे अरुणाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश जितने लोग कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा दोस्तों यहाँ पे? अरुणाचल प्रदेश करेक्ट आंसर होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं फिर। अच्छा दोस्तों आप लोगों से यह भी पूछा जाता है, ये तो चलिए अरुणाचल प्रदेश का है, इसके अलावा और कौन कौन से फोक डांस हैं? तो जैसे बुइया, क्या बुइया, ठीक है, चालो, कौन सा चालो, ठीक है, पोपेर, पोपेर, वांचो, वांचो, ये सारे के सारे क्या है? फोक डांस है अरुणाचल प्रदेश के, ठीक है। ये क्या है? फोक डांस है, ये आपको ध्यान रखना है, ये आपसे पूछा जाता है। अरुणाचल प्रदेश की कैपिटल क्या है? ईटानगर है। क्या है? ईटानगर है। और यहाँ के सीएम कौन है? मुख्यमंत्री कौन है? पेमा खांडू जी। कौन है? पेमा खांडू जी यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। यहाँ का नेशनल पार्क, राष्ट्र उद्यान जो है वो कौन सा है? माउलिंग, माउलिंग राष्ट्र उद्यान है, ठीक है, माउलिंग। और नामदफा क्या है? नामदफा नेशनल पार्क है, ये भी आपको ध्यान रखना है, पूछ लिया जाता है। और यहीं पर एक फेमस दर्रा है अरुणाचल प्रदेश में जिसका नाम है, दर्रा का नाम याद रखिएगा बोमडिला। क्या है? बोमडिला दर्रा, इंग्लिश में कहेंगे बोमडिला पास, ठीक है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़े, चलिए बहुत ही बढ़िया। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा। यहां पूछा जा रहा है which foreign traveller was famously known as the prince of medieval travel, ठीक है। यहां पूछा जा रहा है आपसे किस विदेशी यात्री को मध्यकालीन यात्रियों के राजकुमार के रूप में जाना जाता है? क्या वो मार्को पोलो है, कैप्टन विलियम हॉकिन है, फाहेन है या फिर फ्रैंकोइस बर्नर है?
यहाँ पे फाहिन कह रहे हैं, कुछ लोग सी ऑप्शन कह रहे हैं, बाकी लोग क्या कहते हैं यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों बहुत से लोगों ने गलती कर दी, यहाँ पर सब लोग सी सी कह रहे हैं। मैं आपको बताना चाहूंगा ऑप्शन नंबर वन जो है वो करेक्ट आंसर होगा, ये आपको ध्यान रखना है। ठीक है, चलें आगे की तरफ। बहुत बढ़िया, यहाँ क्या होगा ऑप्शन नंबर वन मार्को पोलो। अब सवाल उठता है मार्को पोलो आखिर आया कहां से था? ये आया था इटली से, ठीक है, ये इटली से आया था, ये मर्चेंट था, ठीक है, ये आपको याद रखना है, ये एक मर्चेंट था, ये आपको ध्यान रखना है। अच्छा, कैप्टन विलियम हॉकिन, अभी मैंने आपको बताया कि ये जहांगीर के दरबार में आया था, ठीक है, किसके दरबार में आया था? जहांगीर के दरबार में। कब आया था? 1608 में आया था। फाहिन, फाहिन किसके दरबार में आया था? चंद्रगुप्त टू के दरबार में। किसके दरबार में? चंद्रगुप्त टू के दरबार में आया था, ठीक है। फ्रैंकोइस, फ्रैंकोइस जो था दोस्तों ये फ्रेंच, फ्रांस से आया था, ठीक है, ये फ्रेंच ट्रेवलर था। कहां से? फ्रेंच ट्रेवलर था। ये किसके दरबार में आया था? शाहजहां के। किसके? शाहजहां के। तो ये कुछ नाम दे दिए जाते हैं और पूछा जाता है किसके दरबार में आए थे, तो ये आपको ध्यान रखना है। अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा। यहां पूछा जा रहा है what is the name of the government health care scheme that was renamed in November 2016 for making available generic medicine and affordable prices. ठीक है, सामान्य दवाएं सस्ती कीमतों पर उपलब्ध कराने के लिए नवंबर 2016 में सरकारी स्वास्थ्य योजना का नाम क्या रख, रखा गया था? क्या दोस्तों? प्रधानमंत्री जन औषधि मिशन, प्रधानमंत्री भारतीय जन औषधि परियोजना, या प्रधानमंत्री भारतीय औषधि योजना, या फिर प्रधानमंत्री औषधि योजना। कौन सा करेक्ट होगा? ए ऑप्शन, ए ऑप्शन कह रहे हैं। करेक्ट आंसर यहां पे क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर होगा बी ऑप्शन, प्रधानमंत्री यहां पे जन औषधि परियोजना जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलें आगे की तरफ। चले, अच्छा दोस्तों बहुत सारे ऐसे योजना लॉन्च की जाते हैं, जैसे अभी दोस्तों स्कीम लॉन्च किया गया था बेटी बच, सॉरी यहाँ पे लाडली बहना योजना, कौन सा? लाडली बहना योजना, ठीक है, और लाडली लक्ष्मी योजना, ठीक है, लाडली लक्ष्मी योजना। इसके अलावा दोस्तों अभी हाल ही में एक और योजना लॉन्च हुई थी, ठीक है, वो क्या था दोस्तों सभी लोग बताएंगे, पढ़ो भी और कमाओ भी था, या फिर कौन सी योजना थी जो कि दोस्तों एमपी में लॉन्च की गई है, अभी हाल ही में की गई है, सभी लोग बताएंगे। मैंने आपको हिंट दे दिया है, फटाफट से आंसर करिए। हाँ एमपी में की गई है, बिल्कुल सही बता रहे हैं, लेकिन अभी हाल ही में एक एमपी में दोस्तों की गई है, उसका नाम बताना है वो क्या है, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं, ठीक है, अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। अच्छा दोस्तों अभी आप लोग के एग्जाम में क्या पूछा गया था, प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना जो है ये किस वर्ष लॉन्च की गई थी? 2000 में लॉन्च की गई थी। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा गया था। अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, New year is observed in different region with different name as given below. दोस्तों नया जो वर्ष होता है उसको अलग-अलग जगह पे अलग-अलग नाम से जाना जाता है, तो आपको यहाँ पे मैच the following दिया गया है। नवरेह, उगादी, विशु या फिर पाना यहाँ पे संक्रांति, ठीक है, Malayali new year, Odia new year, Telugu new year या फिर कश्मीरी हिंदू न्यू ईयर, कौन सा करेक्ट है? यहाँ पे एलिमिनेशन लगाइए और आंसर लाइए। यहाँ पे कुछ लोग कह रहे सर बी ऑप्शन होना चाहिए, ओके, कुछ लोग कह रहे सर डी ऑप्शन होना चाहिए। यहाँ पे करेक्ट आंसर जो है दोस्तों, जितने लोग बी ऑप्शन कह रहे हैं उनका करेक्ट आंसर। देखिए कैसे होगा, देखिए हम अब हमें कुछ भी नहीं पता, ठीक है, हमें पता है उगादी, उगादी जो है दोस्तों ये कहाँ का है, तेलुगु का हो है क्या दोस्तों, जल्दी से बताइए। तो अगर आप टू की बात करो तो टू का सी होना चाहिए, सी होना चाहिए ना, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना का ही तो न्यू ईयर है उगादी, है ना। तो यहाँ पे टू का सी कहां पर आ रहा है, यहां पर आ रहा है और यहां पर आ रहा है, बाकी में नहीं है, डिलीट मार दो, ठीक है। फिर उसके बाद अगर हम बात करते हैं कि हमें नवरेह तो नहीं पता, विशु, विशु पता है, विशु थर्ड नंबर पे है। और दोस्तों विशु जो है ये मलयाली है, ठीक है, मलयाली, ये आपको याद रखना है। तो थर्ड का क्या है यहां पर, सॉरी थर्ड का ए हो गया, तो थर्ड का ए कहां पर आ रहा है, ऑप्शन नंबर इन दोनों में से सिर्फ इसी में आ रहा है, इसमें तो नहीं आ रहा है, तो इसको एलिमिनेट मार दो, बचा यही option, option number two correct हो जाएगा, ठीक है। क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर टू करेक्ट हो जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है। इसी तरीके से हार्वेस्ट फेस्टिवल के अलग अलग जगह पे अलग अलग नाम है, और आपके एग्जाम में पूछा गया था कि मेघालय के, मेघालय के हार्वेस्ट फेस्टिवल को क्या कहा जाता है, जिसका आंसर था वांगला फेस्टिवल। क्या है, वांगला फेस्टिवल, ये आपसे पूछा गया क्वेश्चन है, ठीक है, इस प्रकार क्वेश्चन। चलिए आगे बढ़े, अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा। यहां पूछा जा रहा है which among the following statement is correct regarding money bill, ठीक है, धन विधेयक के संबंध में आपको कुछ निम्नलिखित में से आ, वो दिए गए हैं, आपको स्टेटमेंट दिए गए हैं, कथन दिए गए हैं, कौन सा सही है वो आपको बताना है। Money bill can be introduced in the state legislative assembly with prior permission of the governor of the state. A money bill can be introduced only in the assembly and not in the council. The council cannot amend or reject a money bill. All of the above. कौन सा इनमें से करेक्ट है ये आपको बताना है। ऑल करेक्ट है बोल रहे हैं, ऑल करेक्ट है, तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, आपका ऑल हो जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है। Money bill can be introduced in the state legislative assembly, yes बिल्कुल सही है, with prior permission of the governor of the state, बिल्कुल सही बात है, ये करेक्ट है। फिर क्या कह रहा है, money bill can be introduce only in the assembly not in the council, जरूरी नहीं है, मत करो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आपको कहां पे असेंबली में करना पड़ेगा, काउंसिल की जरूरत नहीं है। Council can not be amend और रिजेक्ट, इसमें दोस्तों कोई भी संशोधन नहीं कर सकता और कोई भी रिजेक्शन नहीं कर सकता है। तो तीनों के तीनों स्टेटमेंट करेक्ट हैं। अब दोस्तों सवाल आता है कि मनी बिल जो है ये कौन से अनुच्छेद में मेंशन है, तो ये आर्टिकल याद रखिएगा 110 में मेंशन है, ठीक है। कौन सा मनी बिल, अगर फाइनेंशियल बिल पूछेगा कि दोस्तों ये तो धन विधेयक हो गया, एक होता है वित्तीय विधेयक, ठीक है, फाइनेंशियल बिल, तो फाइनेंशियल बिल कौन से अनुच्छेद में आता है, तो ये अनुच्छेद 117 आर्टिकल 117 में आता है, ये भी याद रखिएगा। एक सवाल पूछा जाता है कि बताइए धन विधेयक है या फिर वित्तीय विधेयक, ये कौन बताएगा, तो ये बताएंगे स्पीकर ऑफ लोकसभा। कौन बताएंगे, स्पीकर ऑफ लोकसभा बताएंगे, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं।
अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा। यहां पूछा जा रहा है which of the following statement are correct regarding Eka movement. Eka movement जो हुआ था उसके रिगार्डिंग आपको कुछ कथन दिए गए हैं, आपको बताना है कौन सा कथन सही है। It is started in 1920, 1920 में जो है एका मूवमेंट स्टार्ट हुआ है, ऐसा स्टेटमेंट वन कह रहा है। It is also known as unity movement, it has headed by Madari Pasi. ठीक है, कौन सा करेक्ट है? Only B, only B and C, all are correct, या फिर ए एंड बी। करेक्ट क्या है? यहां पे कह रहे सर बोथ होना चाहिए, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं यहां पे करेक्ट आंसर क्या होगा? चलिए जितने लोग यहां पर बोथ बोथ कह रहे हैं तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, सबसे पहले हम लोग स्टेटमेंट वाइज चलते हैं और एक स्टेटमेंट को एक क्वेश्चन समझिए। ठीक है, ये कह रहा है इट स्टार्टेड इन 1921, तो मैं आपको बता दूं ये 1920 सॉरी 1920 लिखा है, 1920 में नहीं हुआ था, ये गलत है, 1921 में हुआ था, 1921 में। तो पहला स्टेटमेंट गलत हो गया। जब पहला स्टेटमेंट गलत हुआ तो ऑल कलेक्ट जो करेक्ट कह रहा है वो तो गलत हो जाएगा, जिसमें ए आ रहा है ये भी गलत हो जाएगा। अब देखिए बी क्या कह रहा है, it is known as unity movement, बिल्कुल सही है। It is headed by Madari Pasi, ये भी सही है। तो बी और सी दोनों सही है, तो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर टू। क्या होगा? Option number two correct answer हो जाएगा। ठीक है, अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला सवाल आपके लिए ये रहा, in which type of chemical reaction do crystal of ferrous sulphate lose water on heating and the colour of crystal changes from light green to white. ठीक है, किस प्रकार की जो है रासायनिक प्रतिक्रिया में फेरस सल्फेट के क्रिस्टल गर्म करने पर जल खो देते हैं और क्रिस्टल का रंग जो है हल्के हरे से सफेद में बदल जाता है? क्या वो decomposition reaction, combination reaction, displacement reaction या फिर डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन? फटाफट से बताइए। यहां पे कह रहे सर ए होना चाहिए, कुछ लोग कह रहे सर डी होना चाहिए। करेक्ट आंसर यहां पे हो जाएगा दोस्तों डीकंपोजिशन। जितने लोग ए कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा डीकंपोजिशन रिएक्शन। ठीक है, अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, एंटीबॉडीज आर डैश। दोस्तों जो यहाँ पे प्रतिरक्षी होते हैं वो क्या होते हैं? ग्लाइकोलिपिड होते हैं, ग्लाइकोप्रोटीन होते हैं, कार्बोहाइड्रेट होते हैं या फिर न्यूक्लिक एसिड। इसमें एलिमिनेशन से आप कर सकते हो आंसर, जल्दी से बताइए। 250 लोग लाइव है, फटाफट से शेयर और लाइक भी करते हुए चलेंगे जल्दी जल्दी से। ठीक है, यहाँ पे जितने लोग ऑप्शन नंबर टू टू कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है। ठीक है, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर टू हो जाएगा, ग्लाइकोप्रोटीन होगा। क्या होगा? ग्लाइकोप्रोटीन। याद। अच्छा दोस्तों, प्रोटीन शब्द है, प्रोटीन एक्चुअली सबसे ज्यादा किसमें किसमें मिलती है? सोयाबीन में। ठीक है, और सोयाबीन हमारे भारत में सबसे ज्यादा कहां पर होता है? मध्य प्रदेश में होता है। प्रोटीन की कमी हो जाए, ठीक है, डेफिशिएंसी हो जाए तो कौन सी बीमारी होती है? तो ये क्वेश्चन पूछा गया है आपके ssc cgl में। कौन सी होती है? मेरेस्मस और क्वाशियोरकर। ठीक है, कौन सी होती है? मेरेस्मस और क्वाशियोरकर। ये जो बीमारी है ये होती है किसकी कमी से? ये होती है प्रोटीन की कमी से। प्रोटीन का पाचन हमारे शरीर में कहां पर होता है? प्रोटीन का डाइजेशन अगर आपसे पूछ लिया जाए तो प्रोटीन का डाइजेशन होता है हमारे पेट में, स्टोमक में। ठीक है, और इसको पाचन करने के लिए वहां पर एंजाइम मौजूद होते हैं, वो कौन-कौन से होते हैं? पेप्सिन, रेनिन और ट्रिप्सिन, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। अगले क्वेश्चन पे बढ़े। चलिए 255 लोग लाइव है, फटाफट से एक बार लाइक और शेयर करते हुए चलते हैं फटाफट से 300 के ऊपर लेके। अगला question, the price of one currency in terms of the other is known as the dash. एक मुद्रा की कीमत दूसरे के संदर्भ में डैश के रूप में जानी जाती है। किसके रूप में? Interest rate, borrowing rate, exchange rate या फिर लैंडिंग रेट। जल्दी से बताइए। बोरोइंग, बोरोइंग कह रहे हैं, यहां पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका एक्सचेंज रेट। उसको हम लोग क्या बोलते हैं? एक्सचेंज रेट कहते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। अभी हाल ही में दोस्तों कौन सा जो है करेंसी को बंद कर दिया गया है? क्या वो 2000 का रुपीस था? जी हाँ, बिल्कुल सही था। 2000 रुपीस के पीछे दोस्तों कौन सा मोटो लगा हुआ था? तो मंगलयान, एम ओ एम लगा था, मिशन ऑफ मार्स जो था, ठीक है, मंगलयान, ये आपको ध्यान रखना है, ये भी पूछा जा सकता है। चलिए अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा, which of the following is not a primary industry. ठीक है, निम्नलिखित में से कौन जो है प्राथमिक उद्योग नहीं है? Fishing, iron and coal, mining या ऑल ऑफ these. जल्दी से बताइए कौन सा नहीं है, आपसे पूछा गया है। आयरन कह रहे हैं, ओके, बाकी लोग क्या कहते हैं यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा? चलिए जितने लोग यहाँ पर आयरन आयरन कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा यहाँ पे? आयरन करेक्ट आंसर होगा, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चले आगे की तरफ, ठीक है, यहाँ क्या हो जाएगा? Option number two, iron and coal. अच्छा दोस्तों, ये तो प्राइमरी इंडस्ट्री पूछी है, कई बार आपसे सेक्टर पूछे जाते हैं, जैसे कि प्राइमरी सेक्टर आपसे पूछ लेंगे कि प्राइमरी सेक्टर क्या होता है। ध्यान दीजिएगा, ये प्राइमरी सेक्टर की अगर हम बात करते हैं, एक होता है प्राइमरी सेक्टर, एक होता है सेकेंडरी सेक्टर और एक होता है टर्शियरी सेक्टर, ठीक है। अगर आपसे पूछ लिया जाए प्राइमरी सेक्टर, जहां से दोस्तों आपको रॉ मटेरियल मिले, रॉ मटेरियल मिले मतलब एग्रीकल्चर हो गया, ठीक है, एनिमल हस्बेंड्री हो गई, फिशरीज हो गई, डेयरिंग हो गई, ठीक है, ये किसमें किसमें है, ठीक है, वो आएगा किसमें, प्राइमरी सेक्टर में। सेकेंडरी में कौन आता है? सेकेंडरी मतलब जहां पे मैन्युफैक्चरिंग हो, ठीक है, किसी चीज का प्रोडक्शन हो, जैसे कि इंडस्ट्री हो गई, फैक्ट्री हो गई, ये किसके अंदर आएगी, ये सेकेंडरी में आएगी। टर्शरी में जैसे कि एआई हो गया, नहीं सर्विस, सॉरी यहाँ पे सर्विस सेक्टर क्या आएगा, सर्विस सेक्टर, जैसे कि बैंकिंग हो गया, ठीक है, एजुकेशनल इंस्टीट्यूट हो गए, क्या हो गया, एजुकेशनल इंस्टीट्यूट हो गया, ये सब किसमें आएंगे, टर्शरी में। एक होता है क्वाटरनरी, क्वाटरनरी में आता है IT, information technology और एआई, ठीक है। चलिए आगे बढ़े, अगला सवाल आपके लिए आपकी स्क्रीन पर ये रहा, what is the scientific name of cow, ठीक है, गाय का वैज्ञानिक नाम क्या है? क्या वो बॉस इंडिकस या फिर जैफराबादी, साहिवाल या फिर रेड सिंधी, क्या नाम है जल्दी से बताइए। यहां पर कह रहे sir A option, A option, okay. चलिए जितने लोग यहां पर ए ऑप्शन, ए ऑप्शन कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चले आगे, करेक्ट आंसर होगा बॉस इंडिकस। अच्छा, इसी तरीके से यहाँ पे मैंगो को क्या कहा जाता है? मैंगो को मैग्नीफेरा इंडिका बोलते हैं क्या इसको? मैग्नीफेरा इंडिका, तो ये भी आपको ध्यान रखना है, मैग्नीफेरा इंडिका कहते हैं। ह्यूमन को क्या कहते हैं? ह्यूमन को, ह्यूमन को कहा जाता है होमोसेपियन। क्या कहते हैं? होमोसेपियन कहते हैं, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए आगे बात करें अगले क्वेश्चन पे। अगला सवाल, where is the International Court of Justice? ठीक है, अंतरराष्ट्रीय न्यायालय कहां पर स्थित है, ये आपसे पूछा गया है। चाइना, हेग, पेरिस या फिर न्यूयॉर्क, कहां पर स्थित है? यहां पे कह सर हेग होना चाहिए, बी ऑप्शन कह रहे हैं, ओके। चलिए जितने लोग यहां पर बी ऑप्शन बी ऑप्शन कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है। चलिए बहुत आगे बढ़े, ठीक है, यहाँ पे हेग। अच्छा, आप लोगों से अगर पूछा जाए यूनेस्को का, ठीक है, यूनेस्को का हेडक्वार्टर कहां पर है? तो पेरिस में है। कहां पे है? पेरिस में है, ठीक है। अगर आपसे डब्ल्यूटीओ, डब्ल्यूएमओ, ठीक है, डब्ल्यूएमओ का पूछ लिया जाए ये कहां पर है, तो ये जिनेवा में है। कहां पर है? जिनेवा में है, ये आपको याद रखना है। यूएन का कहां पर है? यूएन का जल्दी से आप लोग कमेंट करके ये बताइएगा, होमवर्क लिख लीजिए, होमवर्क लिख लीजिए, कमेंट करके बताइएगा यूएन का कहां पर है हेडक्वार्टर, ठीक है। एफएओ जैसे फूड दोस्तों फूड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन कहाँ पे है? तो ये रोम में है। कहाँ पे है? रोम में है, ठीक है। चलिए अगले सवाल बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, The first revolt was in 1771 led uh, by whom called the Pahari revolt? ठीक है, पहला विद्रोह 1771 में किसके नेतृत्व में हुआ था जिसे पहाड़िया विद्रोह भी कहा जाता है? कान्हू मुर्मू, तिखा मांझी, सिद्धू मुर्मू और बिरसा मुंडा। किसके द्वारा किया गया था? यहां पे कह सर बिरसा मुंडा जी होने चाहिए, ओके। बाकी लोग क्या कहेंगे? तो दोस्तों जितने लोग बिरसा मुंडो मुंडा कह रहे हैं उनका गलत आंसर हो जाएगा, ठीक है। यहां पे करेक्ट आंसर क्या होगा? जितने लोग ऑप्शन नंबर बी कह रहे हैं, देखिए कई लोग कान्हू कह रहे हैं, तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा कान्हू और सिद्धू जो थे इन्होंने संथल रिवोल्ट किया था। कौन से रिवोल्ट किया था? इन्होंने संथल रिवोल्ट किया था। आपको याद होगा झारखंड और दोस्तों बिहार वाला जो रीजन है वहां पर इन्होंने किया था 1855 और 66 में। और यही क्वेश्चन आप लोगों के एग्जाम में पूछा गया था सीएचएसएल में कि किस वर्ष जो है संथल रिवोल्ट किया गया था, तो 1855 में किया गया था, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, On which site of the Indus Valley civilization traces of canals have been found? ठीक है, सिंधु घाटी सभ्यता के किस स्थल पर नहरों के साक्ष्य प्राप्त हुए थे? लोथल, धोलावीरा, शोरतुघई और मोहनजोदाड़ो। जल्दी से बताइए। यहां पे धोलावीरा कह रहे हैं, ओके, बाकी लोग क्या कहते हैं?
चले, जितने लोग धोलावीरा धोलावीरा कह रहे हैं उनका गलत आंसर हो जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर होगा शोरतुघई। अब सवाल ये उठता है सर शोरतुघई जो है ये साइट है कहां पर? तो आपसे कई बार एग्जाम में पूछा जाता है कि दिए हुए साइट में से ऐसा कौन सा साइट है जो है भारत में स्थित नहीं है या फिर भारत और पाकिस्तान दोनों जगह नहीं है। तो दोस्तों ये अफगानिस्तान में है। कहां पर है? अफगानिस्तान में है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। इंडस वैली सिविलाइजेशन, ठीक है, इसको हड़प्पन सिविलाइजेशन भी कहा जाता है क्योंकि सबसे पहले हड़प्पन की खोज की गई थी 1921 में किया गया था, दयाराम साहनी जी ने किया था। किसने किया था? दरा, दयाराम साहनी जी ने। और ये दोस्तों कौन सी नदी के किनारे पाया गया था? रावी नदी के किनारे पाया गया था, ये याद रखेंगे। उसके बाद मोहनजोदाड़ो जो है अगले वर्ष ही खोज लिया गया था। मोहनजोदाड़ो, मोहनजोदाड़ो खोजा गया 1922 में। किसने खोजा? आर डी बनर्जी जी ने खोजा। किस नदी के किनारे? तो इंडस रिवर के किनारे, ये भी आपको ध्यान रखना है, पूछ लिया जाता है। धोलावीरा देखिए ऑप्शन में है यहाँ पे। धोलावीरा की अगर मैं बात करूं तो इसको 2021 में आपको याद होगा यूनेस्को, सॉरी यूनेस्को का दर्जा दिया गया, ठीक है, 2021 में, ठीक है। लोथल की अगर हम बात करें ये कहां पर मौजूद है? गुजरात में मौजूद है। और यहीं पे आपको याद होगा क्या पाया गया था? डॉकयार्ड, ठीक है, डॉकयार्ड। और कौन से नदी के किनारे है लोथल? तो ये है भोगावो नदी के किनारे। किस नदी के किनारे? भोगावो रिवर के किनारे है, ये आपको ध्यान रखना है। मोहनजोदाड़ो को इसको इंग्लिश में कहा जाता है माउंड ऑफ डेड। क्या कहते हैं? Mound of dead. Hindi में कहा जाता है मृतकों का टीला। क्या कहते हैं? मृतकों का टीला। अगले सवाल में बढ़े। वेरी गुड जोहा, मीनू, रोहित, आ, बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन, वेरी गुड पुलकित। अगला सवाल आपके लिए रहा, consider the following statement regarding subsidiary alliance. देखिए सब्सिडरी अलायंस जो थी उसके रिगार्डिंग आपको कुछ कथन दिए गए हैं। The subsidiary alliance was a non-intervention policy. It was devised by Warren Hastings in 1798. ठीक है, the Nizam of Hyderabad was the first enter into the subsidiary alliance system. कौन सा इनमें से करेक्ट है? वन और टू, टू या टू और थ्री या फिर वन और थ्री, कौन सा करेक्ट है? यहां पे कह रहे सर वन और थ्री करेक्ट आंसर होना चाहिए। ओके, बाकी लोग क्या कहते हैं? तो जितने लोग वन और थ्री, वन और थ्री कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है, बहुत बढ़िया। यहां क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर वन और थ्री हो जाएगा। अब देखिए वन और थ्री क्यों होगा? इन्होंने बोला 1798, ईयर तो बिल्कुल सही है, लेकिन वॉरेन हास्टिंग ये कह रहे हैं, जहां तक मुझे याद आ रहा है उस समय वेलेस्ली था क्या? जल्दी से एक बार बताइए, वेलेस्ली और वेलेस्ली यहां पर ना मेंशन होने की वजह से ये टू गलत हो गया, और जब टू गलत हो गया तो तीन ऑप्शन ऐसे ही एलिमिनेट हो जाते क्योंकि सारे ऑप्शन में टू था, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा दोस्तों, यहां पर पूछा जा रहा है नबा कलेबरा, सॉरी नला नबा कबे, कबेला, सॉरी कलेबर Is a ritual in which wooden figure of Lord Jagannath, Balabhadra, यहाँ पे Subhadra and Sudarshan are periodically renewed. Where is the Nava Kalebar Rath Yatra held? ठीक है, जो नव कलेबर एक अनुष्ठान और जिसमें भगवान जगन्नाथ, बलभद्र, सुभद्र और सुदर्शन की लकड़ी की जो आकृतियों का समय समय पर नवीकरण किया जाता है, नव कलेबर रथ यात्रा जो है कहां पर आयोजित होती है? क्या ये वृंदावन में, सोमनाथ में, पुरी में या फिर मथुरा में, कहां पर होती है? थर्ड ऑप्शन, थर्ड ऑप्शन, तो करेक्ट आंसर यहां क्या हो जाएगा? थर्ड ऑप्शन हो जाएगा। पुरी कहां पर है? ये उड़ीसा में है। कहां पर है? उड़ीसा में। और उड़ीसा की कैपिटल क्या है? भुवनेश्वर है। क्या है? भुवनेश्वर इसकी कैपिटल है। ठीक है, फिर उसके बाद पूछा जाएगा कि यहाँ के सीएम कौन है, तो नवीन पटनायक जी हैं। कौन है? नवीन पटनायक जी हैं। ठीक है, उसके बाद आपसे पूछा जाएगा गवर्नर कौन है, तो गणेशी लाल जी हैं। कौन है? गणेशी लाल जी हैं। आपके एग्जाम में पूछा गया था पायका डांस कहाँ का है, तो पायका डांस आपको उड़ीसा में देखने को मिलेगा। ठीक है, नौखई त्योहार आप लोगों के एग्जाम में पूछा गया था, फेस्टिवल पूछा गया था नौखई, कौन सा? नौखई, वो भी कहाँ का है? वो भी उड़ीसा का है। उड़ीसा में कोयला कहाँ पे मिलता है? तो कोयला याद रखिएगा मयूरभंज में। कहाँ पे? मयूरभंज में मिलता है। और मयूरभंज से याद आया कि दोस्तों मयूरभंज एक छाऊ नृत्य है। ठीक है, ये डांस की हम बात करें, डांस पाइका भी है और यहाँ का एक डांस है मयूरभंज छाऊ। ठीक है, मयूरभंज छाऊ ये भी डांस है, ये आपको ध्यान रखना है, पूछा जाता है। ठीक है, चलिए आगे बात करें अगले क्वेश्चन पे। अगला सवाल आपके लिए आपके स्क्रीन पर, लेकिन उससे पहले फटाफट से क्या करेंगे दोस्तों, देख घुमा के, आज आईपीएल का फाइनल है, बताइए कौन कौन जीतेगा, कौन कौन जीतेगा मतलब कौन जीतेगा, कौन कौन नहीं। <laughs> ठीक है, अगला question, which of the following pair is correct. ठीक है, एक तरफ गुप्ता डायनेस्टी दिया गया, एक तरफ उनके टाइटल दिए गए हैं। ठीक है, उन्होंने जो टाइटल उपाधि ली थी, जैसे कि श्रीगुप्त महाराजा बोल रहे हैं, चंद्रगुप्त वन विक्रमादित्य बोल रहे हैं, समुद्रगुप्त नेपोलियन ऑफ इंडिया और चंद्रगुप्त टू महाराजा धीराजा। कौन सा इनमें से करेक्ट है ये आपको बताना है, फटाफट से बताइए। कह रहे सर गुजरात टाइटन जीतेगी, क्यों, सीएसके में क्या कमी है भाई? <laughs> चले यहाँ पे जितने लोग कह रहे हैं सर होना चाहिए बी ऑप्शन, बी ऑप्शन, तो दोस्तों करेक्ट आंसर होगा बी ऑप्शन। क्यों? क्योंकि देखिए ये वन श्रीगुप्त ने महाराजा का टाइटल लिया था, बिल्कुल सही है, और समुद्रगुप्त को दिया गया था नेपोलियन ऑफ इंडिया। और यहां पर उल्टा कर दिया, चंद्रगुप्त वन ने टाइटल लिया था महाराजा धीराजा का और चंद्रगुप्त टू टाइटल ने लिया था विक्रमादित्य। तो इन दोनों का टाइटल जो है उल्टा पुल्टा कर दिया है, इसलिए ये दोनों गलत है, बाकी दो सही हैं, तो वन और थ्री करेक्ट है। Option number two is the correct answer. अगला सवाल, Former Indian tennis player and Davis Cup uh, captain Naresh Kumar passed away at the age of 93. He became the first tennis coach to receive the Dronacharya Lifetime Achievement Award in the year dash. पूर्व भारतीय टेनिस खिलाड़ी और डेविस कप के कप्तान नरेश कुमार का तिरानवे वर्ष की आयु में निधन हो गया है। ठीक है, वह वर्ष डैश में Dronacharya life time achievement award प्राप्त करने वाले पहले टेनिस कोच बने थे। 2019, 21, 20 या फिर 18।
कब अचीव किया था इन्होंने? 2021-21 कह रहे हैं, करेक्ट आंसर यहाँ पे हो जाएगा दोस्तों 2020। क्या होगा? 2020। अच्छा, टेनिस की बात आई है तो टेनिस में आपको ध्यान रखना है, हमारे यहाँ से एक फेमस प्लेयर जिनका नाम है सानिया मिर्जा, लेकिन सानिया मिर्जा ने रिटायरमेंट ले ली है, तो ये भी याद रखिएगा। और इनकी फेमस किताब है एस अगेंस्ट ऑड, ये कई बार पूछ लिया जाता है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए, अच्छा, टेनिस में चार ग्रैंड स्लैम जो है बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं और ये हर साल होते हैं। और ये सबसे पहले जो होता है वो कौन सा होता है? ऑस्ट्रेलियन होता है। दूसरे नंबर पे कौन सा होता है? फ्रेंच होता है, फ्रेंच ओपन। तीसरे नंबर पे कौन सा होता है? विंबलडन होता है। कौन सा? विंबलडन। और चौथे नंबर पे जो होता है वो कौन सा होता है? US open. सबसे पुराना जो है वो है विंबलडन, ये भी आपको ध्यान रखना है। अगले क्वेश्चन पढ़ते हैं। अगला सवाल आपके लिए, Who among the following has to his her credit the study of structure and function of the ribosome? ठीक है, निम्नलिखित में से किसे राइबोसोम की संरचना और कार्य का अध्ययन करने का श्रेय दिया जाता है? हरगोविंद खुराना जी को, वेंकटरमन रामाकृष्णन जी को, विक्रम विशाल को या फिर असीम पुनिया को? किसको दिया जाता है? हरगोविंद खुराना जी को, ठीक है। बाकी लोग क्या कहते हैं भाई? ऑप्शन नंबर वन वन जितने लोग कह रहे हैं, क्या उनका करेक्ट आंसर होगा या फिर नहीं होगा? तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर टू जो है करेक्ट आंसर होगा, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Option number two. Venkataraman Ramakrishnan ji को जाना जाता है। बहुत से लोग ऑप्शन नंबर वन के साथ जा रहे हैं। राइबोसोम को हम बताएं तो क्या कहा जाता है इसको? प्रोटीन फैक्ट्री। क्यों कहा जाता है? क्योंकि यहाँ पे प्रोटीन सिंथेसिस होती है, इसलिए इसको प्रोटीन फैक्ट्री कहते हैं। सिमिलरली लाइसोसोम भी होता है, ठीक है। सेल में अगर आप देखेंगे तो लाइसोसोम भी होता है। लाइसोसोम को क्या कहा जाता है? सुसाइडल बैग कहते हैं। क्या कहते हैं? सुसाइडल बैग कहते हैं। फिर उसके बाद माइटोकॉन्ड्रिया भी होता है। माइटोकॉन्ड्रिया को क्या कहा जाता है? Power house of the cell. क्या कहते हैं? Power house of the cell कहा जाता है। आपके एग्जाम में पूछ लिया गया था कि सेल का खोज किसने किया था, तो सेल का खोज क्या रॉबर्ट हुक ने किया था? जल्दी से बताइए, सोलह सौ पैंसठ में किया था। सेल के अध्ययन को क्या कहा जाता है? साइटोलॉजी। क्या कहते हैं? साइटोलॉजी कहते हैं। ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। जस्ट अ मिनट, साइटोलॉजी, ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा। अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। दो सौ नब्बे लोग लाइव हैं दोस्तों, लेकिन लाइक इतने कम क्यों? फटाफट से एक बार लाइक और शेयर करते हुए चलते हैं। अच्छा, कई बार आपसे ये भी पूछा जाता है कि टिश्यू के, टिश्यू के अध्ययन को क्या कहा जाता है, ठीक है, टिश्यू के, तो इसको हिस्टोलॉजी कहते हैं। क्या कहते हैं? हिस्टोलॉजी कहा जाता है, ये भी याद रखेगा। अगला सवाल आपके लिए ये रहा, It is a recognised wetland of international importance and a designated Ramsar site. Also, it is the largest inland saline lake in India. Which among the following lake is being talked about? ये कह रहे हैं यह एक अंतर्राष्ट्रीय महत्व की एक मान्यता प्राप्त आर्द्रभूमि और एक निर्दिष्टित रामसर स्थल है।
साथ ही यह भारत की सबसे बड़ी अंतर्देशीय लवणी झील है। निम्नलिखित में से किस झील के बारे में बात की जा रही है? क्या वो चोलामू लेक है, लोकटक लेक है, सांबर लेक है या फिर भीमताल लेक है? जल्दी से बताइए। यहाँ पे सांबर लेक कह रहे हैं, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा? जितने लोग सांबर लेक सांबर लेक कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है, बहुत बढ़िया। अच्छा, अब सवाल उठता है दोस्तों कि आपसे पूछा जाता है ये तो सांबर लेक कहां पर है? राजस्थान में है। कहां पे है? राजस्थान में है, ठीक है सर। सांबर तो हमें मिल गया राजस्थान में, इडली डोसा, इडली डोसा अब नहीं पता, ठीक है, हंसी मजाक बात। अच्छा, चोलामू लेक जो है ये हाईएस्ट लेक है, ठीक है, भारत का सबसे ऊंचा जो झील है वो कहां पर हाईएस्ट लेक है, ये कहां पर है? सिक्किम में है। कहां पे है? सिक्किम में, चोलामू लेक, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। लोकटक लेक कहां पर है? ये मणिपुर में है। कहां पर है? मणिपुर में है, ठीक है। और भीमताल लेक कहां पर है? ये उत्तराखंड में मौजूद है। कहां पे? उत्तराखंड में। रामसर साइट की अगर हम बात करें, रामसर जो है एक्चुअली सिटी है, कहां पर है? ईरान में है, ठीक है। वहां पे ईरान में रामसर में, ठीक है, रामसर सिटी में ये डिसाइड हुआ था 2 फरवरी 1971 को कि जितनी भी आर्द्रभूमि प्लेसेस हैं, मतलब वेटलैंड है, उनको बचाना है। और क्यों बचाना है? क्योंकि वेटलैंड में फ्लोरा और फौना जल्दी ग्रो करता है, फ्लोरा और फौना, ठीक है। तो 2 फरवरी को इसलिए हर साल क्या मनाया जाता है? वेटलैंड डे मनाया जाता है। क्या मनाया जाता है? वेटलैंड डे, ठीक है। हालांकि इकहत्तर में डिसाइड हुआ था इसको लागू, लेकिन कब किया गया था तो याद रखिएगा इसको रामसर साइट को लागू किया गया था विद इफेक्ट, विद इफेक्ट 1975। भारत ने कब ज्वाइन किया? 1982 में ज्वाइन किया था। 2023 चल रहा है, 2023 में याद रखिएगा अब तक भारत में कितने रामसर साइट हैं? 75 हैं, विच इज वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला, अच्छा ये भी पूछा जाता है सबसे बड़ा जो रामसर साइट है भारत में, ठीक है, सबसे बड़ा लार्जेस्ट हम अगर बात करते हैं तो वो कौन सा है? सुंदरबन, सुंदरबन है, ठीक है। स्मॉलेस्ट अगर हम बात करते हैं तो स्मॉलेस्ट कौन सा है? रेणुका, रेणुका लेक, ठीक है, रेणुका लेक। अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, What is the name of the autobiography of Kapil Dev? Kapil Dev की जो आत्मकथा है उसका नाम क्या है? Playing it my way, the nice guy who finished first, straight from the heart, the last sorry lost hero. क्या होगा यहाँ पे? यहाँ पे कह रहे सर सी ऑप्शन होना चाहिए, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं यहाँ पे सी ऑप्शन होगा या फिर नहीं? जितने लोग सी ऑप्शन सी ऑप्शन कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। क्या हो जाएगा? C option. अब सवाल ये उठता है कि प्लेइंग इट माय वे ये किसकी है? ये सचिन तेंदुलकर जी की है। किसकी है? सचिन तेंदुलकर जी की है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अच्छा, अगर हम बात करें nice guy who finish first ये किसकी है? तो ये राहुल द्रविड़ की है। किसकी है? राहुल द्रविड़ की है, ठीक है। अगर आपसे पूछा जाए द लॉस्ट हीरो ये किसकी है, तो ये विनोद कांबली की है। किसकी है? विनोद कांबली जी की ये किताब है, ये भी आपको ध्यान रखना है। ऐसे ही आपसे और क्वेश्चन पूछे जाते हैं जैसे कि the test of my life, ठीक है, the test of my life ये किसकी है? ये यूवी की है, युवराज सिंह की है, ठीक है। किसकी है? युवराज सिंह की है, ठीक है। फिर उसके बाद आपसे पूछा जाएगा यहाँ पे बिलीव, बिलीव किसकी है? सुरेश रैना जी की। किसकी है? सुरेश रैना, ठीक है। फिर उसके बाद 281 एंड बियॉन्ड, 281 एंड बियॉन्ड किसकी है? वीवीएस लक्ष्मण जी की। किसकी है? वीवीएस लक्ष्मण जी की है, ठीक है। A century is not enough, a century is not enough ये किसकी है? सौरव गांगुली जी की है। किसकी है? सौरव गांगुली जी की है, ये भी याद रखना है। अच्छा, अभी हाल ही में किस खिलाड़ी को एक दोस्तों कहते हैं ना निक नेम दे दिया जाता है, जैसे captain cool M S Dhoni है, ठीक है, किंग विराट कोहली है, ठीक है, फिर उसके बाद नाम दे दिया जाता है जैसे सचिन तेंदुलकर जी मास्टर ब्लास्टर हैं। उसी तरीके से अभी हाल ही में ये किसे बोल दिया गया है? Prince of cricket. जल्दी से बताइए, सभी लोग कमेंट करके बताएंगे, जल्दी जल्दी से सभी लोग बताएंगे फटाफट से। यस, बहुत ही बढ़िया, सम्राट क्रैक बेग, बेग तलीब, वेरी गुड। जितने लोग कह रहे हैं शुभमन गिल, उनका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? शुभमन गिल करेक्ट आंसर हो जाएंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला सवाल, Which Padma Shri awardee of 2002 was nominated by ICAR CCARI? 2022 के किस पद्मश्री पुरस्कार विजेता को ICAR CCARI द्वारा नामित किया गया था? क्या वो नटराजन चंद्रशेखरन थे, या फिर अमई महालिंगन थे, या फिर सेठ पाल सिंह, या फिर अवनी लखेरा? जल्दी से बताइए। चंद्रशेखरन चंद्रशेखरन कह रहे हैं, करेक्ट आंसर यहां पे हो जाएंगे option number two, Amai Mahalinga Nayak correct answer हो जाएंगे। अब देखिए पद्मा अवार्ड्स की बात करें तो ये हर साल दिए जाते हैं पद्मा अवार्ड्स, यस बिल्कुल 26 जनवरी को दिए जाते हैं। कौन देते हैं? राष्ट्रपति देते हैं। नाम अनाउंस कब होता है? नाम अनाउंस 25 जनवरी को होता है। कौन अनाउंस करता है? होम मिनिस्टर कर रहे होते हैं, ठीक है। पद्मा अवार्ड्स में सबसे हाईएस्ट जो है पद्म विभूषण, पद्मा अवार्ड्स में सबसे ऊपर पद्म विभूषण है। भारत का सबसे हाईएस्ट जो सिविलियन ऑनर है वो भारत रत्न है, ठीक है, ये याद रखिएगा। अब यहाँ पे पद्म विभूषण, फिर आता है पद्म भूषण, फिर आता है पद्मश्री। 2023 में भी दिया गया है 26 जनवरी को, और 2022 में भी दिया गया है। अगर मैं बात करता हूं 2022 में पद्म विभूषण जो है कितने लोग को दिया गया था? 4 लोगों को दिया गया था। पद्म भूषण कितने लोग को? 17 लोगों को दिया गया था। और पद्मश्री 107 लोगों को दिया गया था। टोटल काउंट करते हैं तो 128 निकल कर आ जाता है, ठीक है। वहीं पे अगर हम बात करें 2023 में पद्म विभूषण जो है 6 लोगों को दिया गया है, पद्म भूषण 9 लोगों को, और पद्मश्री 91 लोगों को दिया गया है, जिसको काउंट करेंगे हम लोग तो 106 निकल कर आ जाता है टोटल काउंट, ठीक है। तो 106 लोगों को दिया गया था इस बार पद्मा अवार्ड्स। अगर आपसे ये पूछ ले पद्म विभूषण में कि दोस्तों फेमस कौन कौन देखते हो, एक तो जाकिर हुसैन जी का नाम, ठीक है, किसका? जाकिर हुसैन जी का नाम याद रखिएगा, ठीक है। मुलायम सिंह जी का नाम याद रखिएगा, किसका? मुलायम सिंह जी का नाम याद रखिएगा। अच्छा, एक सवाल मैं आपको होमवर्क दे रहा हूं, ठीक है, होमवर्क में नोट डाउन कर लीजिए, कमेंट बॉक्स में बताइएगा कितने मरणोपरांत व्यक्ति थे जिनको पद्म विभूषण 2023 से सम्मानित किया गया। देखिए मैं बोल रहा हूं कि कितने मरणोपरांत थे जो पद्म पद्मा अवार्ड्स मिले वो नहीं पूछ रहा हूं, मैं क्या पूछ रहा हूं, पद्म विभूषण कितने मरणोपरांत थे जिनको 2023 में दिया गया। ये आपके लिए होमवर्क है, ठीक है। वैसे तो बहुत सारे लोग आंसर कर रहे हैं लेकिन होमवर्क है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। Which of the following state has more population than other given state, ठीक है, निम्नलिखित में से किस राज्य की जनसंख्या जो है दिए गए अन्य राज्यों की अपेक्षा अधिक है? वेस्ट बंगाल, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और बिहार। बता दीजिए दोस्तों सबसे ज्यादा कहां की है, फटाफट से बताइए। यहां पे कह रहे हैं सर महाराष्ट्र होना चाहिए, कुछ लोग कह रहे हैं सर बिहार होना चाहिए, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं? जितने लोग यहाँ पे महाराष्ट्र महाराष्ट्र कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। जो लोग बिहार कह रहे हैं दोस्तों उनका गलत हो जाएगा। बिहार आप लोग दोस्तों पता है क्यों कह रहे हो? क्योंकि आप लोग घनत्व के हिसाब से बता रहे हो, लेकिन घनत्व यहाँ थोड़ी पूछा है, यहाँ पे पूछा है जनसंख्या कहाँ की ज्यादा है, तो महाराष्ट्र की है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा। Which sport is Arpinder Singh associated with? Arpinder Singh जो है वो किस खेल से जुड़े हुए हैं ये आपसे पूछा गया है। Formula race, triple jump, rock climbing या फिर स्विमिंग, जल्दी से बताइए। 315 लोग लाइव हैं, फटाफट से एक बार लाइक और शेयर करते हुए 350 के ऊपर लेके चलते हैं। फॉर्मूला फॉर्मूला कुछ लोग ट्रिपल जंप कह रहे हैं, करेक्ट आंसर यहाँ पे हो जाएंगे दोस्तों ट्रिपल जंप, ठीक है, ट्रिपल जंप। देखिए अभी हाल ही में न्यूज में थी शैली सिंह। शैली सिंह किससे संबंधित है? लॉन्ग जंप से हैं। किससे हैं? लॉन्ग जंप से हैं, इनका नाम ध्यान रखिएगा, ठीक है। इससे पहले दोस्तों आप लोग के एग्जाम में देवेंद्र झाझरिया जी पूछे गए हैं, ठीक है, तो वो किससे हैं? जैवलिन से हैं। किससे हैं? जैवलिन थ्रो से ये पूछे जा चुके हैं। उसके पहले दोस्तों भवानी देवी भी पूछी जा चुकी हैं। भवानी देवी जो है किस खेल से संबंधित हैं? तो ये फेंसिंग से हैं। किससे हैं? फेंसिंग से हैं, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। इस प्रकार के सवाल पूछे जाते हैं। अगले क्वेश्चन बढ़े, अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा। Which of the following subject falls in the concurrent list, ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा विषय जो है समवर्ती सूची में आता है, ठीक है। दोस्तों आपके तीन सब यहाँ पे लिस्ट होती है, एक केंद्र लिस्ट होती है, एक राज्य लिस्ट होती है, जिसको हम केंद्र सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची कहते हैं, ठीक है। तो एग्रीकल्चर, एजुकेशन, लैंड और ट्रेड एंड कॉमर्स क्या आएगा जल्दी से बताइए। यहाँ पे एजुकेशन कह रहे हैं, ओके, बाकी लोग क्या कहते हैं? ठीक है, जितने लोग एजुकेशन कह रहे हैं दोस्तों उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? एजुकेशन करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। आगे बढ़े, चलिए। अच्छा दोस्तों एक सवाल मैं आपसे पूछूंगा कि पब्लिक हेल्थ जो है ये किसके अंडर में आता है? पब्लिक हेल्थ जल्दी से बताइए ये किसके अंडर में आएगा? पब्लिक हेल्थ मैंने आपको बताया तीन लिस्ट मिलती हैं, union list, state list, concurrent list. कहां पे मिलती हैं? सातवीं अनुसूची, मतलब सातवें स्केड्यूल में मिलती हैं भारतीय संविधान के। यूनियन लिस्ट में 100 सब्जेक्ट हैं, स्टेट लिस्ट में 61 हैं और कॉन्करेंट में 52 हैं। मैंने आपसे पूछा पब्लिक हेल्थ किसके अंडर में आएगा, तो जितने लोग स्टेट कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। किसके अंदर आएगा? स्टेट के अंदर आ जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बात करें अगले क्वेश्चन पे। अगला सवाल, India won the first ever men's double badminton gold medal at the Commonwealth Game 2022। Commonwealth Game से पूछ लिया है। Among the player one was the Chirag Shetty, who was the other player. Bharat ने राष्ट्रमंडल खेलों में 2022 में अपना पहला पुरुष युगल बैडमिंटन स्वर्ण पदक जीता था। खिलाड़ियों में एक चिराग शेट्टी थे, दूसरे खिलाड़ी कौन थे? सात्विक साईराज, ध्रुव कपिला, अश्विनी पोनप्पा और KT Rupesh Kumar. Very good, Satwik Sairaj, Satwik Sairaj, जितने लोग सात्विक साईराज कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है। कॉमनवेल्थ गेम 2022 की बात कर रहे हैं, ठीक है, कॉमनवेल्थ गेम 2022 की अगर हम बात करते हैं, ये कहां पर हुआ था? सबसे पहला यही सवाल आएगा, तो बर्मिंघम में हुआ था, ठीक है। उसके बाद दूसरा सवाल क्या बन सकता है कि इसका मैस्कट, मैस्कट मतलब शुभांकर, ठीक है, शुभांकर, तो मैस्कट क्या था? पैरी द बुल, क्या था? पैरी द बुल था, ठीक है। फिर पूछा जाएगा कि इसमें फर्स्ट रैंक किसकी आई थी, तो ऑस्ट्रेलिया की आई थी। किसकी आई थी? ऑस्ट्रेलिया की आई थी। फिर पूछा जाएगा भारत की रैंक कौन सी थी? फोर्थ रैंक थी, ठीक है। भारत ने कितने मेडल जीते थे? तो टोटल इकसठ मेडल जीते थे। कितने गोल्ड जीते थे? तो बाईस जीते थे। कितने सिल्वर जीते थे? सोलह जीते थे। और ब्रॉन्ज कितने जीते थे? तेईस जीते थे। काउंट कर देंगे तो इकसठ मेडल आ जाएगा। ये हमने दो हज़ार बाईस की बात की है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चले आगे की तरफ, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला सवाल, select the right option which is used for measuring the national income. राष्ट्रीय आय को मापने के लिए उपयोग किए जाने वाले जो है विकल्प का चयन कीजिए। क्या होगा? Income method, product method, expenditure method या फिर ऑल ऑफ the above. जिन लोगों ने अभी तक शेयर नहीं किया फटाफट से एक बार शेयर और लाइक कर दीजिए जल्दी जल्दी से। यहाँ पे ऑल ऑल कह रहे हैं, करेक्ट आंसर यहाँ पे ऑल ऑफ the above हो जाएगा। बहुत ही बढ़िया। अगला सवाल आपके लिए ये रहा, Which of the following is India's first three D printed humanoid robot? ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा भारत का पहला three D printed humanoid robot है? कैंपा, मानव, इंद्रो या फिर दक्ष? जल्दी से बताइए क्या होगा करेक्ट आंसर। रैपिड फायर करिए जल्दी जल्दी से। मानव, मानव कुछ लोग कह रहे हैं, तो करेक्ट आंसर यहाँ पे दोस्तों हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर टू, मानव। पहला जो है ह्यूमनॉइड रोबोट है भारत का, ठीक है, three D printed humanoid robot. अगला question, Who was the first Indian to join the Indian Civil Service? भारतीय सिविल सेवा को शामिल होने वाले पहले भारतीय कौन थे? क्या ये सुरेंद्रनाथ बनर्जी, रोमेश दत्त, बिहारी लाल गुप्ता और सत्येंद्रनाथ टैगोर? कौन थे फटाफट बताइए। यहाँ पे कह रहे सर सत्येंद्रनाथ, कुछ लोग कह रहे सर सुरेंद्रनाथ, तो दोस्तों कंफ्यूजन ही है। डी ऑप्शन जितने लोग कह रहे हैं उनका करेक्ट होगा सत्येंद्रनाथ टैगोर, और ये रविन्द्रनाथ टैगोर जी के ब्रदर थे, ठीक है। अगला question, N N P at factor cost is, जो साधन लागत पर शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद के बराबर होता है वो क्या होता है? NNP at the market price plus indirect taxes minus subsidies, NNP at market price minus indirect tax plus subsidies, या जीएनपी माइनस डेप्रिसिएशन, या जीएनपी प्लस सब्सिडीज। क्या होगा यहाँ पे?
बोल रहे सर जीडीपी माइनस कर दीजिए। तो दोस्तों एक बात बताइए, मैंने आपको बताया था जब जीडीपी में से आप डेप्रिसिएशन माइनस करोगे तो जी की जगह बस एन लगा दीजिएगा तो आपका एनडीपी आएगा ना दोस्तों। इन्होंने एनडीपी तो नहीं पूछा, इन्होंने तो एनएनपी पूछा है, तो मेरे ख्याल से तो थर्ड ऑप्शन तो नहीं होना चाहिए, है ना। करेक्ट आंसर फिर क्या होना चाहिए, ऑप्शन नंबर टू होगा। बहुत बढ़िया। तो दोस्तों अब ऐसे गलती तो ना करें, है ना। चलिए यहाँ पे ये क्वेश्चन आपके लिए होमवर्क रहेगा। क्या रहेगा, होमवर्क रहेगा। सभी लोग क्या करेंगे, कमेंट बॉक्स में इसका आंसर करेंगे, ठीक है। तो ओ हो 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 दोस्तों यहाँ पे समय होता है समाप्त, जहां पर आज हमने मिक्स क्वेश्चन किए हैं और इसी तरीके से हम लोग डेली क्लास करेंगे, ठीक है। मंडे टू फ्राइडे क्लास होगी, ठीक है, याद रखिए दोपहर को दो से तीन बजे। जिन मित्रों को नहीं पता है तो उनको आप बता दीजिएगा। और इसकी पीडीएफ कहां पे मिलेगी, टेलीग्राम पे आपको सर्च करना है at the rate Gaurav sir testbook, वहां पे आपको ये क्या मिलेगा, पब्लिक ग्रुप मिल जाएगा। और दोस्तों मैं फटाफट से बता दूं कि जल्दी जल्दी से आप लोग यूट्यूब पे भी जाके क्या कर सकते हो, कोर्स अवेल कर सकते हो। जो लोग पूछ रहे थे कोर्स कोर्स कैसे अवेल करना है, सिंपली आप चले जाइए यूट्यूब पे और जो लाइव क्लास चल रही है इस पे जाने के बाद सबसे पहले लाइक कर दीजिए, डिस्क्रिप्शन में जाएंगे, यहाँ पे देखिए ssc दिया है, आपको इसको क्लिक करना है। आपके सामने एक न्यू पेज ओपन होगा और सिर्फ आपको कूपन कोड यूज करना है गौरव एम, ठीक है। यहाँ पे आप जाइए प्राइसिंग में, छह महीने का अगर आप लेना चाहते हो तो छह महीने का कोर्स यहाँ पे अवेल करने के लिए अप्लाई कूपन कोड करिए। कूपन कोड है Gaurav M, G A U R A V M, ठीक है। जैसे ही अप्लाई करोगे यहाँ पे आपको क्या मिलेगा, डिस्काउंट मिल जाएगा। चलिए सेशन को यहीं पे करते हैं समाप्त, मिलेंगे अगले सेशन में एक नए जोश के साथ, एक नए सेशन के साथ। तो जुड़ना मत भूलेगा मेरे साथ अगले सेशन में। तब तक के लिए रखिएगा अपना ख्याल, अपनों का ख्याल और पढ़ाई करते रहिएगा। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।